सुभा सुभा रोट शो करते मोदी सुभा सुभा भाशन देते मोदी चंद्रयान पर गदगद मोदी, जहरिली टीचर पर क्या बोलेंगे? अपनी विदेश यात्रा से वतन वापसी करते होए प्रधान मंत्री मोदी दिल्ली के जगा सीधे बैंगलूरू गए इस्तरों के उन विज्ञानिकों से मिलने जिन्होंने चंद्रयान 3 सफल लैंडिंग में अपना योगदान दिया प्रधान मंत्री मोदी जब सुभा सुभा विज्ञानिकों से मिलने गए तो कई सवाल खड़े होए सवाल ये कि जब विज्ञानिकों को पीम मोधी फोन पर और चंद्रयान की लाइव लेंडिंग के वक्त दो बार बधाई दे चुके थे तो फिर तीसरी बार बधाई की ये जरूरत थी या सियासी कवायत सवाल ये कि विज्ञानिकों से व्यक्तिकत रूप से अगर मोदी जी का मिलने का मन था ही तो सुभा सुभा इस रोट शो और भाशन का क्या मतलब बनता है भारत में आते ही जल्द से जल्द आपके दर्शन करना चाहता था आप सब को सेलिट करना चाहता था पीम विज्ञानिकों की चंद्रयान की उपलब्धी पर भाशन देते हुए भावुखोए अच्छी बात है लेकिन क्या प्रधानमंत्री के मन में चंद्रयान की खुशी के साथ साथ यूपी के मुजफर नगर के प्राइविट स्कूल की इस टीचर की नफरत का खयाल आया होगा क्या प्रधानमंत्री के मन में ये बात आई होगी कि जो देश तीन दिन पहले चांद में पहुचने का जश्न मना रहा है उसी देश में बीजेपी के डबल इंजन वाले यूपी के एक ट्राइविट स्कूल में टीचर एक साथ साल के मासून को पाँच का पहाड़ा ना सुना पाने पर ना केवल उसी के क्लास के बच्चों से पिटवाती है बलकि बच्चों के आगे हिंदू-मुसल्मान वारा जहरूगलती है भारतिय समाज के इस आज के विरोधा भास पर टिटायर्ट करनल अनल दूहन ने कहा चंद्रयान 3 और त्रिप्ती त्यागी नई भारत के स्पेक्ट्रम के दोच हो है विज्ञान और नफरत की कोई सीमा नहीं है ये सामने आ रही वास्त दिखता है आप भारतिय समाज के इस विरोधा भास पर क्या सोचते हैं जो एक तरफ चांद पर पहुँचने का जश्रमन आता है तो दूसरी तरफ उसी के एक स्कूल के बच्चे को बुरी तरह से नफरत का सामना करना पड़ता है कमेंट बॉक्स पे जरूर लेखें और जितना हो सके चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें